लोकसबा चुनाव से पहले केंद्र की नरेंद्र मोधी सरकार ने नागरिक्ता शंचोधन कानून देश में लागू कर दिया है C.E.A. लागू होने के बाद उत्रप्रदेश में सुरक्षा की चाक चौबंध विवरस्ता की गई है पुलिस मुख्याले की तरफ से जिलों को अलर्ट पर रहने का नरदेश जारी हुआ है D.G.P. प्रशान्त कुमार ने कहा कि प्रदेश में सुरक्षा तकडी है C.E.A. की अधिसूचना जारी होने के बाद सभी सम्वेदंशील और अधिसम्वेदंशील जिलों में अतरिक्त पुलिस बलों की तैनाती की गई है शोशल मीडिया के जर्ये महौल बिगारने वालों पर कारवाई की जाएगी C.E.A. को लेके ये सम्वावना वेक्ती जा रही थी इसको जल्दी सरकाल लागू करे लिए इसको लेके तो हम लोगों ने अभरिहत तैयारिया ती थी पहले से और हमारे इतने भी फील्ड के अधिकारी हैं उनको इस सम्वन में संसिटाइज कर दिया लिया था और उनकी लगातार सभी स्केटोल्डर्स जैसे धार्विक नेता हैं थीस कमीटी के मेंबर से डिजिटल वालिंटियर्स हैं और सिबिल डिफेंस के लोग हैं उनके साथ लगातार वार्ता चल रही थी और मैं पुना ही अस्वास्ट करना चाहूंगा कि C.E.A. एक ऐसी एक ऐ कि किसी को नागरिकता दी जाएगी और वो ऐसे लोगों की जो हमारे प्रोसी देशों से धार्मिक कारणों से परेशान होके यहां आएं उनकी संख्या भी बहुत कम है और इसका व्यापत असर भी दिख रहा है सभी धार्मिक नेताओं ने इस समय में अपनी पॉजिटिव और हम लोग लगातार आतियाद बढ़त रहे हैं और जहां तक कानून विवस्था बनाए रखने का प्रश्ट है इसके लिए हम लोग ने 179 कंपनी पीएसी हैं 100 कंपनी हमें CAPP भी मिली हुई हैं चुनाओ के दिश्टिगर उसका उप्योग कर रहे हैं इसके अलावे जितने प्रकरण को दील करने की होती है वो चीजे हो रही है सेक्टर स्कीम के अतहस सभी लोग लगातार बहुंचील है